हेलो बच्चों, क्या हाल है आप सबका। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है कंपाउंड एंड multiple angles, जो हम लोग पढ़ रहे थे। Multiple and sub multiple angles के बारे में हम लोग को जानना था, उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करेंगे, और अगर वीडियो का लेंथ लंबा नहीं हुआ तो फिर हम लोग ट्रिग्नोमेट्री क्वेश्चन भी आज शुरू करेंगे, अदरवाइज आज खाली क्वेश्चंस करके हम लोग इसको वाइंड अप करेंगे। चलिए, हमारा पहला क्वेश्चन लिखा है, if tan pi by four plus theta by two equals to tan cube pi by four plus alpha by two, then prove that sine theta equals to three sine alpha plus sine cube alpha upon three sine square alpha. थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर एंगल हमारा दिया है, देखिएगा ध्यान से, थीटा बाई टू में, यहाँ आंसर में हमको थीटा चाहिए, देखिएगा ध्यान से, ठीक है। यहाँ पर भी एंगल हमको अल्फा भी दिया है और यहाँ पर अल्फा में चाहिए, देखिए ध्यान से, एंगल है हाफ में और चाहिए हमको फुल, एंगल हाफ में हमको चाहिए फुल, यानी कि दिया है कैसे, सब मल्टीपल में चाहिए किसमें, मल्टीपल में। सब मल्टीपल क्योंकि वन बाई टू है, मल्टीपल इसलिए क्योंकि हम लोग को वन चाहिए यहाँ पर, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं ध्यान से। देखिए इसका भी फॉर्मूला, इसका भी फॉर्मूला आपको बताया जा चुका है। तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा कितना, one plus tan theta by two upon one minus tan theta by two. ध्यान से देखिएगा, सेम यहाँ लगाएंगे तो one plus tan alpha by two upon one minus tan alpha by two whole cube बाहर चला जाएगा, ठीक है। साइन कॉस में आपको बदलने आता है, साइन कॉस में अगर इसको हम लोग बदलें तो ये हो जाएगा साइन, साइन कॉस में बदलने से पहले आप एलसीएम लीजिएगा जब, तो एलसीएम लेने के बाद क्या बनेगा हमारा, cos theta by two plus sine theta by two upon cos theta by two minus sine theta by two. Similarly जब उधर करेंगे हम लोग तो हम लोग क्या मिलेगा, cos alpha by two plus sine alpha by two upon cos alpha by two minus sine alpha by two, इसका होल क्यूब। अभी भी देखिए हमारे पास थीटा जनरेट नहीं हुआ है, तो हम अब इसका क्या करेंगे, स्क्वायरिंग। अब क्या करेंगे हम लोग, स्क्वायरिंग। जैसे ही स्क्वायरिंग करेंगे तो देखिएगा यहाँ ध्यान से, हम यहाँ पे साइड में करके आपको दिखाते हैं क्या बनेगा। Cos theta by two plus sine theta by two जो होगा, जब इसका आप होल स्क्वायर एक्सपेंड करेंगे तो इसका फॉर्मूला आपको बताया जा चुका है, क्या होगा, one plus two sine theta by two cos theta by two, one तो वन ही रह गया, two sine theta by two cos theta by two किसका फॉर्मूला बन जाएगा, साइन थीटा का। देखिए थीटा बाई टू से हम थीटा पे पहुंच गए, सेम वैसे ही सारे का फॉर्मूला बनेगा। जब यहाँ बीच में माइनस होगा तो यहाँ माइनस आएगा, यहाँ क्या लग जाएगा, माइनस। जब स्क्वायरिंग करेंगे तो देखिए पहला वाला टर्म जो बन कराएगा मेरा क्या बन कराएगा, one plus sine theta upon one minus sine theta is equals to, यहाँ देखिए क्या बन कराएगा, One plus sine alpha upon one minus sine alpha, यहाँ होल क्यूब। ध्यान दीजिएगा बातों पर, ठीक है। यहाँ तक समझने आपके पास कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, यहाँ तक बहुत इजीली इजी गोइंग में आप लोग समझ गए होंगे कि यहाँ तक हम लोग पहुँच गए, ठीक है। यहाँ देखिए हमको साइन थीटा चाहिए, यानी कि यहाँ से हम लोग को वन को एलिमिनेट करना पड़ेगा, ठीक है। ये थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यहाँ से हमको क्या एलिमिनेट करना है, वन एलिमिनेट करना है। यहाँ से भी हम लोग को देखिए वन नीचे चाहिए लेकिन ऊपर से वन नहीं चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग राइट हैंड साइड का क्यूब को एक्सपेंड करेंगे, क्योंकि देखिए राइट हैंड साइड में क्यूब चाहिए लेकिन लेफ्ट हैंड साइड में नहीं चाहिए। साइन क्यूब अल्फा चाहिए ना, तो ये तभी आएगा जब होल क्यूब एक्सपेंड हुआ होगा। तो होल क्यूब एक्सपेंड करने आप लोग को आता ही है, फार्मूला आप लोग को याद होगा, A cube plus B cube plus three A square B plus three A B, ठीक है। A cube minus B cube minus three A square B plus three A B square. देखिए ये हमारा लग गया। इसके बाद हम लगाएंगे कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो, क्योंकि हमको वन को एलिमिनेट करना है। वन एलिमिनेट तभी होगा जब क्या लगेगा मेरे पास, कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो। देखिए जब कंपोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे तो क्या मिलेगा हमारे पास, one plus sine theta plus one minus sine theta. ध्यान से देखिएगा बच्चा party, one plus sine theta minus one plus sine theta. उधर देखिए राइट हैंड साइड में क्या बचेगा, one plus sine cube alpha plus three sine squared alpha plus three sine alpha plus one minus sine cube alpha minus three sine alpha plus three sine squared alpha. ये न्यूमरेटर आया, डिनोमिनेटर में देखिए क्या आएगा, one plus sine cube alpha plus three sine squared alpha plus three sine alpha minus one plus sine cube alpha plus three sine alpha minus three sine squared alpha. देखिए माइनस होगा तो साइन साइन आपस में बदल जाता है भाई। देखिए ध्यान से, यहाँ से ये कट गया, यहाँ से ये कट गया आपस में, ठीक है। ऊपर देखिए इधर बच गया two upon two sine theta. Right hand side में देखिए क्या क्या कटा, साइन क्यूब अल्फा से साइन क्यूब अल्फा कट गया, थ्री साइन अल्फा से थ्री साइन अल्फा कट गया, यहाँ राइट इधर देखिए वन से वन कट गया, थ्री साइन स्क्वायर अल्फा से थ्री साइन स्क्वायर अल्फा कट गया, ठीक है। अब देखिए क्या बचा ऊपर मेरे पास, one plus one two plus three sine square alpha plus three sine square alpha, six sine square alpha. और नीचे देखिए क्या बचा, sine cube alpha plus sine cube alpha, two sine cube alpha plus three sine alpha plus three sine alpha, six sine alpha, ठीक है। देखिएगा ध्यान से, कुछ करा नहीं गया है। पहले हमने क्या किया है, tan pi by four plus theta by two का फॉर्मूला लगा दिया, one plus tan theta by two upon one minus tan theta by two, same वही चीज़ यहाँ पे लगाया। होल क्यूब देखिए आपको बाहर चला जाएगा। फिर इसको साइन कॉस में बदल दिया, साइन कॉस में बदलना समझ में आ रहा है आप लोग को। फिर स्क्वायरिंग किया है, क्यूब को कंसिडर करके यू स्क्वायरिंग किया है, ठीक है। क्यूब को हमने बाहर ही रखा है, देखिए ध्यान से। स्क्वायरिंग करने का फॉर्मूला आपको बता दिया गया था पहले भी, फिर यहाँ मैंने लिख दिया एक बार।
ये वैल्यू आ गई हमारे पास। अब जब होल क्यूब किया तो इधर राइट हैंड साइड का होल क्यूब कर लिया। होल क्यूब का फॉर्मूला पता है, A cube plus B cube plus three A B bracket में A plus B, A cube minus B cube दूसरे A minus three A B bracket में ए माइनस बी, दोनों का फॉर्मूला अप्लाई कर दिया गया। और उसके बाद क्या लगाया गया, कंपोनेंटो एंड डिविडेंडो। देखिए बहुत ईजी गोइंग में सॉल्व होगा, बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा, चिंता की बात नहीं है, बहुत ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब चलिए उसके बाद का स्टेप हम यहाँ कंटिन्यू कर देते हैं। बस एक लाइन का और क्वेश्चन बचा है हमारे पास। देखिए ध्यान से, यहाँ से देखिए टू टू कट गया, ऊपर से टू नीचे से टू कॉमन लेके काट दिया मैंने, तो बन जाएगा one plus one by sine theta equals to one plus three sine squared alpha upon sine cube alpha plus three sine alpha. क्या लगा देंगे इसके बाद, इन्वर्टेंडो, इन्वर्टेंडो लगाएंगे तुरंत हमारा आंसर आ गया। देखिए sine theta equals to sine cube alpha plus three sine alpha upon one plus three sine squared alpha. देखिए ये हमको वेरीफाई करना था, लिख देंगे फिर हेंस प्रूव्ड, ठीक है। तो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको फॉर्मूला बहुत अच्छे से लर्न होना चाहिए, फॉर्मूला लर्न होगा तभी आपके पास हो पाएगा, ठीक है। और अप्रोच करने का तरीका आपको मैंने सिखा दिया। इस क्वेश्चन में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। फिर चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं आप। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन जो हमको लिखा है sine square twenty four degree minus sine square six degree, ठीक है। Sine square A minus sine square B का फॉर्मूला आपको बता चुका है, साइन ए प्लस बी दूसरे ब्रैकेट में साइन ए माइनस बी। थोड़ा ध्यान दीजिए तो यहाँ क्या हो जाएगा, sine thirty degree into sine eighteen degree. Sine thirty degree की value one by two, sine eighteen degree की value root five minus one by four, यानी कि root five minus one by eight, ये मेरा आंसर हो गया। तो देखिए फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन होते हैं जनरली, बहुत ध्यान से करिए, कुछ दिक्कत की बात नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूरा पुटअप किया है, if sine x equals to root five by three and x lies in second quadrant, find cos x by two, sine x by two and tan x by two. चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं ध्यान से। देखिए सेकेंड क्वाड्रेंट में x लाई कर रहा है, यानी कि x जो होगा मेरा 90 से बड़ा होगा और 180 से छोटा होगा। तो जब हमको x बाई टू चाहिए तो सबको बाई टू कर दें, तो ये पाई बाई फोर हो जाएगा, ये x बाई टू हो जाएगा, ये पाई बाई टू हो जाएगा, सबको टू से डिवाइड कर दिया, डिवाइडेड बाई Two to get the quadrant in which x by two lies. ठीक है, तो एक्स बाई टू कहाँ से कहाँ लाई किया, पाई बाई फोर से लेकर पाई बाई टू। तो पाई बाई फोर से पाई बाई टू, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, पाई बाई फोर लाइन ये हो गया, जीरो ये, पाई बाई टू ये, यानी कि इसके बीच में लाई कर रहा है एक्स बाई टू, इसके बीच में कौन सा क्वाड्रेंट है, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है। कौन सा क्वाड्रेंट है, फर्स्ट क्वाड्रेंट। ध्यान दीजिएगा कौन सा क्वाड्रेंट आ गया, फर्स्ट क्वाड्रेंट। फर्स्ट क्वाड्रेंट का मतलब क्या हो गया, ऑल पॉजिटिव, यानी कि सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन इसमें क्या होंगे, पॉजिटिव, यानी कि कॉस एक्स बाई टू भी पॉजिटिव होगा, साइन एक्स बाई टू भी पॉजिटिव होगा और टेन एक्स बाई टू भी मेरा क्या होगा, पॉजिटिव होगा। ठीक है, इतनी समझने में कोई परेशानी आपके पास दिमाग में नहीं होनी चाहिए। चलिए अब आते हैं सोल्यूशन पे हम लोग। देखिए साइन एक्स की वैल्यू अगर रूट फाइव बाई थ्री है तो हम लोग कह सकते हैं कॉस एक्स की वैल्यू सेकेंड क्वाड्रेंट में कैसे निकलेगी, one minus sine square x, one minus five by nine, four by nine. ध्यान दीजिएगा। फिर ये कॉस स्क्वायर एक्स है तो कॉस एक्स किसके इक्वल हो जाएगा मेरा, two by three plus minus के साथ। दो ऑप्शन है, टू बाई थ्री भी और माइनस टू बाई थ्री है। और एक्स लाई कर रहा है क्योंकि किस क्वाड्रेंट में, सेकेंड क्वाड्रेंट में, इसलिए कॉस एक्स की कौन सी वैल्यू कंसीडर करेंगे हम लोग, निगेटिव वाली, यानी कि क्या आ गया answer, minus two by three. अब हमको पता है since cos x equals to, formula हमको पता है two cos squared x by two minus one. Cos x की वैल्यू कितनी होती है, two cos square x by two minus one. Cos x की वैल्यू मेरे पास आ चुकी है, कितनी है, minus two by three, two cos squared x by two minus one. One को इधर ट्रांसफर कर लेंगे हम लोग, one minus two by three is equal to two cos square x by two. थोड़ा ध्यान दीजिएगा, जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा answer, one by three equal to two cos square x by two. तो cos square x by two किसके इक्वल हो जाएगा, वन बाई सिक्स। अगर स्क्वायर रूट लेंगे तो क्या आ जाएगा, वन बाई रूट सिक्स। अब आपके दिमाग में आंसर है, क्वेश्चन होगा भाई जो हमने पॉजिटिव नेगेटिव में लिखा है, रीजन आपको पहले से पता है क्योंकि ये एक्स बाई टू किसमें लाई कर रहा था मेरा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा था, अभी आपको मैंने करके दिखाया इससे पहले। तो कॉस एक्स बाई टू की वैल्यू कितनी आ गई, वन बाई रूट सिक्स। अब साइन एक्स बाई टू इसके बेसिस पे आप निकाल लेंगे और दोनों को डिवाइड करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, टेन एक्स बाई टू। तो ये आपके लिए होमवर्क मैं छोड़ देता हूँ कि आप फाइंड कर लीजिए सेल्फ से, find self sine x by two and tan x by two. Sine x by two निकालने के लिए क्या लिखा देंगे आप लोग, sine x by two equals to under root one minus cos square x by two. और टेन एक्स बाई टू निकालने के लिए क्या लिख लेंगे आप लोग, Sine x by two upon cos x by two, दोनों को उठा के आप डिवाइड कर दीजिएगा, ठीक है। फिर कमेंट करके हमें बताइए तो हम आपको बताएंगे आंसर आपका सही है कि गलत है। ध्यान से देख लीजिए, कुछ है नहीं इसमें परेशानी की बात। चलिए अब अगले क्वेश्चन पर आते हैं आज के। क्या भाई बच्चा पार्टी, मज़ा आ रहा है? Trigonometry हमारा थोड़ा लंबा खिंच गया है क्योंकि आप इस Trigonometry बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे हर पॉइंट ऑफ व्यू से, बोर्ड के लिए भी, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए भी, और अदर कोई भी छोटे मोटे एग्जाम होते हैं उसमें भी Trigonometry बहुत ज़्यादा आता है हमारे पास। तो बस बोर मत होइए Trigonometry से, करते रहिए, धीरे धीरे कंप्लीट हो ही जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे राइज किया है question number four, one plus cos pi by ten, one plus cos three pi by ten, one plus cos seven pi by ten, one plus cos nine pi by ten is equals to one by sixteen हम लोग को लेकर आना है, ठीक है। चलिए अब थोड़ा ध्यान दीजिएगा, इसका जो पाई बाई टेन है, ध्यान दीजिएगा, इसको हम थोड़ा ब्रेक कर रहे हैं पाई के फॉर्म में। One plus cos pi minus three pi by ten, solve करिए, टेन माइनस थ्री सेवन पाई आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह इसको सॉल्व करें अगर तो pi minus pi by ten, pi by ten को जब सॉल्व करेंगे पाई माइनस पाई बाई टेन तो फिर से क्या आ जाएगा आपके पास नाइन पाई बाई टेन, ठीक है। कॉस वन एट्टी माइनस थीटा, ध्यान दीजिएगा क्वाड्रेंट वन एट्टी माइनस थीटा यानी कि सेकंड क्वाड्रेंट के बारे में बात हो रहा है। सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, निगेटिव होता है भाई, pi by ten, one plus cos three pi by ten, ये क्या हो जाएगा one minus cos three pi by ten, ये हो जाएगा one minus cos pi by ten. देखिएगा ये, ये और ये, ये एक साथ देखिए, A plus B A minus B, A square minus B square. देखिए बच्चा पार्टी कितना इजीली सॉल्व होते जा रहा है। देखिए इन दोनों का भी A square minus B square, ये क्या हो जाएगा sine square pi by ten, ये हो जाएगा कितना sine square three pi by ten. फिर से ध्यान से समझ लीजिए। अच्छा, अब आपके दिमाग में ये भी क्वेश्चन उठ सकता है कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमको इसी दो को ब्रेक करना है। तो अपने दिमाग में याद रखिए कि जिन दो एंगल का सम मेरा क्या आ रहा होगा, सप्लीमेंट्री आता है, उसी को ब्रेक किया जाता है। देखिए pi by ten, nine pi by ten कितना आएगा, पाई आएगा सप्लीमेंट्री। तो इसको आपस में पेयर करेंगे और इसका इसका थ्री पाई बाई टेन और सेवन पाई बाई टेन का पेयर सम कितना आ रहा है, पाई आ रहा है। देख लीजिए ध्यान से ऐड करके, pi by ten plus nine pi by ten कितना आएगा, पाई, सप्लीमेंट्री हो गया। इसी तरह three pi by ten plus seven pi by ten, ये भी कितना हो जाएगा, पाई, तो ये भी क्या हो गया, सप्लीमेंट्री। जो सप्लीमेंट्री होता है उन्हीं का पेयरिंग आपस में किया जाता है। यहाँ तो समझने में कोई परेशानी आपके पास दिमाग में नहीं होनी चाहिए, ध्यान से देख लीजिए, सोल्यूशन में कुछ है नहीं खास इसमें, ठीक है। अब इसके बाद के फर्दर सोल्यूशन कैसे होगा उसको समझा जाए थोड़ा। यहाँ से समझने में जिसको भी कोई परेशानी होगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकता है। चलिए अब आगे देखते हैं सोल्यूशन इसका। अब देखिए हम लोग को पता है sine squared x equals to one minus cos two x by two and cos squared x equals to one plus cos two x by two, ठीक है। तो इस फॉर्मूले थोड़ा ध्यान से देखिए, एक्स है तो यहाँ कितना आ रहा है टू एक्स, उसका जस्ट डबल। तो देखिए sine square pi by ten है तो इसको लिख सकते हैं one minus cos three pi by five by two, इसका जस्ट डबल, ठीक है। तो इसका जस्ट डबल करेंगे तो क्या मिलेगा, पाई बाई फाइव। इसका जस्ट डबल करेंगे तो क्या मिलेगा, one minus cos three pi by five by two. ये टू टू तो अब बाहर आ गया, one by four, one minus cos pi by five और दूसरे ब्रैकेट में one plus one minus cos three pi by five. अब अगर आप पाई बाई फाइव को सॉल्व करिए तो one eighty degree by five कितना डिग्री आ गया, देखिए फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, यानी थर्टी सिक्स डिग्री आ गया, ठीक है। तो ये हो गया one plus cos thirty six degree, one minus cos hundred eight degree, ठीक है। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, हंड्रेड एट हो गया, दूसरा क्या हो गया आपका थर्टी सिक्स डिग्री हो गया। अब देखिए ध्यान से, कुछ करना नहीं हम लोग खास। कॉस हंड्रेड एट डिग्री की वैल्यू हमको पता नहीं है, तो हंड्रेड एट डिग्री की वैल्यू अगर हम निकालनी चाहें तो हम लिख सकते हैं इसको कितना, cos hundred eight degree equals to cos ninety plus eighteen degree. Cos ninety plus eighteen किसमें चला जाएगा, सेकेंड क्वाड्रेंट में, तो minus cos ninety vertical angle तो चेंज होगा, तो माइनस साइन एटीन डिग्री। यानी कि पहला क्वेश्चन बन गया मेरा ऐसा one minus cos thirty six degree और दूसरा बन गया one plus sine eighteen degree. Cos thirty six degree की वैल्यू आपको पता कितनी होती है, root five plus one by four, और इसकी वैल्यू आपको पता कितनी होती है, root five minus one by four. ये इंसर्ट कर देते हैं हम लोग, दोनों की वैल्यू हम लोग को पता है। तो one by four one minus root five plus one by four one plus root five minus one by four. इसको सिंप्लीफाई करने आपको आएगा, सिंप्लीफाई इसको आप कर लीजिए, जब आंसर निकालेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा इसका आपका वन बाई सिक्सटीन। सिंप्लीफाई आप कर लीजिए इसको, सिंप्लीफाई आप कर सकते हैं, ठीक है। इसका ब्रैकेट ऑफ कर लीजिए, सिंप्लीफाई करिए, आंसर आपके पास आ जाएगा फटाक से। चलिए इसको समझने में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए आपको इस टाइप के क्वेश्चंस को। चलिए अब अगले टाइप के क्वेश्चन पर एक आते हैं।
चलिए भाई बच्चा पार्टी अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दिया हम लोग को tan six degree, tan forty two degree, tan sixty six degree, tan seventy eight degree equals to one verify करना हम लोग को, ठीक है। चलिए ध्यान से देखिए, सबसे पहले टेन का तो कोई फॉर्मूला हमारे पास है नहीं प्रोडक्ट के फॉर्म में, तो हम लोग किसमें करना पड़ेगा कन्वर्ट, साइन और कॉस में। और पेयरिंग देखिए इसका इसका एक साथ करेंगे, इसका इसका एक साथ करेंगे। रीजन ये है कि 66 माइनस सिक्स हम लोग को पता चल जाएगा 60, और 72 प्लस 42 से पता चल जाएगा 120, तो ये दोनों डिग्री हमको पता चल जाएगी वो जो कि नॉन डिग्री है, ठीक है। इसमें सबसे बड़ा सबसे छोटा का पेयरिंग नहीं करेंगे। रीजन ये है 72 में से 6 अगर ऐड होगा तो 84 होगा, और अगर 6 सब्ट्रैक्ट होगा तो 72 होगा, कोई नॉन डिग्री नहीं पता चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे पेयरिंग ऐसा करते हैं जिससे कि ऐड सब्ट्रैक्ट करने पर हमको कोई नॉन डिग्री मिले, तो 6 और 66 के पेयरिंग में मिलेगा, और 42 और 78 के डिग्री में पेयरिंग करने पर हम लोग को नॉन डिग्री मिलेगा, जो हम लोग को पता है 0, 45, 60, 30, 90, 120, 135, 150, 180, ऐसा कोई डिग्री हम लोग को मिल जाना चाहिए, ऐसा पेयरिंग हम लोग करते हैं। तो चलिए जब पेयरिंग करेंगे तो हम लोग का क्या हो जाएगा, sine sixty six, sine six, sine seventy eight, sine forty two upon cos sixty six, cos six, cos seventy eight, cos forty two. फिर आपको बताया गया था प्रोडक्ट के फॉर्मूले की एक प्रॉपर्टी होती है, सब में क्या चाहिए होता है हमको, 2 चाहिए होता है। देखिए 2 लेते हैं, देखिए ऊपर नीचे 2 कट जाएगा, सारा फॉर्मूला बन गया two sine A sine B, two sine A sine B, two cos A cos B, two cos A cos B. Two sine A sine B क्या होता है, cos A minus B minus cos A plus B. Same ऐसे यहाँ पर क्या हो जाएगा, cos A minus B seventy eight minus forty two, six three thirty six degree minus cos seventy eight forty two one twenty degree. Two cos A cos B, बस बीच में क्या आ जाता है, प्लस आ जाता है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर cos sixty plus cos seventy two degree, फिर क्या हो जाएगा cos thirty six plus cos one twenty two degree. बीच में दोनों के फॉर्मूले में बस क्या होता है, प्लस और माइनस का डिफरेंस होता है, ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे जो जो डिग्री हम लोग को पता है वो डिग्री की वैल्यू डाल देते हैं हम लोग, सबकी वैल्यू हम लोग को पता है, अगर चाहिए तो सबकी निकाल सकते हैं, अगर सबका आप नहीं रखना चाहते तो आपको पता है सब अलग अलग सबकी वैल्यू पता है हमको। जैसे कॉस सिक्सटी की वैल्यू आपको पता कितनी होती है, one by two, cos seventy two भी निकाल सकते हैं आप, कैसे, ये क्या हो जाएगा sine eighteen degree, cos seventy two और साइन एटीन बराबर है, देखिए ध्यान से, कॉस सेवेंटी टू डिग्री को हम लिख सकते हैं कितना, cos 90 माइनस एटीन डिग्री, ये क्या बन जाएगा साइन एटीन डिग्री, ठीक है। सेम इसी तरह कॉस थर्टी सिक्स डिग्री की वैल्यू भी पता है, इसकी वैल्यू हमको पता कितनी होती है minus one by two. Cos sixty हम लोग को पता है सेवेंटी टू, ये बन जाएगा साइन एटीन डिग्री, इसकी वैल्यू भी हम लोग को पता है और इसकी वैल्यू भी हमको पता है माइनस वन बाई टू, ठीक है। कॉस थर्टी सिक्स डिग्री की वैल्यू हो जाएगी कितनी, root five minus plus one by four, और साइन एटीन डिग्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी root five minus one by four, ठीक है। ये वैल्यूज हम लोग को यहाँ पे इंसर्ट करनी है, सिंप्लीफाई करना, हम लोग चेक करना वन आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। चलिए अब पुट करते हैं, इसकी वैल्यू हो गई मेरे पास कितनी one by two minus sine eighteen degree, sine eighteen degree की root five minus one by four, फिर अगला thirty six degree root five plus one by four, इसकी वैल्यू प्लस वन बाई टू, नीचे आते हैं कॉस सिक्सटी की value one by two, sine eighteen हो जाएगा, साइन एटीन डिग्री की वैल्यू कितनी होती है root five minus one by four, फिर देखिए क्या बचेगा यहाँ पर कॉस थर्टी सिक्स डिग्री क्या हो जाएगा root five plus one by four, cos one twenty degree की value minus one by two, ठीक है। अब इसको आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं, क्या आएगा देखिए एलसीएम जब लेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा आपका क्या two minus root five plus one, यहाँ पर आ जाएगा कितना root five plus one plus two, नीचे हो जाएगा कितना two plus root five minus one, यहाँ हो जाएगा कितना root five plus one minus two, ठीक है। थोड़ा ध्यान से देखिएगा। अब इसको अगर आप सिंप्लीफाई करना चाहते हैं तो लिख सकते हैं इसको थ्री माइनस रूट फाइव और दूसरा लगेगा कितना थ्री प्लस रूट फाइव, नीचे कितना आएगा रूट फाइव प्लस वन, दूसरा आएगा कितना रूट फाइव माइनस वन, ये कितना हो जाएगा नाइन माइनस फाइव, ये हो जाएगा five minus one, four by four answer one. देखिए प्रूव हो गया। तो बस वैल्यूज आपको रखना सीखना है ध्यान से, वैल्यूज रखिए और ध्यान से सॉल्व करिए, बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। तो आप लोग को वैल्यूज किसी में जो भी दिक्कत हो प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा, साइन एटीन कॉस थर्टी सिक्स सबकी वैल्यू निकाल के दिखाया गया है, ये क्वाड्रेंट रूल्स आपको सिखा दिया गया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारे पास। चलिए अगले क्वेश्चन पर अब आते हैं जो कि ट्रिग्नोमेट्री का लास्ट क्वेश्चन होगा। इसके बाद आपको एक वीडियो पर अलग से मिलेगा जिसमें आपको प्रीवियस ईयर के मेंस के क्वेश्चन सॉल्व रहेंगे, आपके पास मेंस और एडवांस के क्वेश्चंस आपके पास रहेंगे। वो थोड़ा लंबा वीडियो रहेगा जिसमें आपको सारे क्वेश्चंस आपके पास कलेक्टिवली रहेंगे जो पास्ट ईयर में क्वेश्चंस आए होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। Sine cube A plus sine cube two pi by three plus A plus sine cube four pi by three plus A is equals to three by four sine three A, ठीक है। ये हम लोग को वेरीफाई करना है, ध्यान से देखिएगा। हमको आंसर थ्री ए में चाहिए, यहाँ सारा एंगल ए के फॉर्म में है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, सारा एंगल ए के फॉर्म में है बच्चा लोग, और आंसर हमको चाहिए किसमें, थ्री ए के फॉर्म में। तो हम लोग को कोई ऐसा मेथड पता होना चाहिए जिससे कि ए को हम लोग थ्री ए के फॉर्म में ले जा सकें। तो थोड़ा ध्यान दीजिए, अपने दिमाग में थोड़ा जोर डालिए। साइन थ्री ए का फॉर्मूला आपको बताया गया है, three sine A minus four sine cube A. तो यहाँ से देखिए साइन क्यूब ए की वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं, साइन क्यूब ए को कितना आएगा, three sine A minus sine three A by four. देखिए क्यूब के फॉर्म में थ्री ए आ गया, देखिए थ्री ए आ गया। तो यानी कि इसके लिए सबसे पहले हमको सारे क्वेश्चन को इस फॉर्म में ब्रेक करना पड़ेगा। तो जब पहला वाला लिखेंगे तो क्या लिखेंगे हम लोग, three sine A minus sine three A by four plus, जब दूसरा वाला लिखेंगे तो थ्री साइन ए, ए के प्लेस पे कितना आएगा, two pi by three plus A, फिर दूसरा क्या आएगा, माइनस साइन थ्री ए। तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई करके लाएंगे तो क्या हो जाएगा ये sine two pi plus three A by four plus, ध्यान दीजिएगा इसको जब ब्रेक करेंगे तो क्या मिलेगा हम लोग को, three sine four pi by three plus A, फिर बीच में माइनस, ठीक है, ध्यान दीजिएगा इधर उधर हुआ तो माइनस आया बीच में, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करके लाएंगे तो हो जाएगा कितना, sine four pi plus three A upon four, ठीक है। ध्यान से देखिए, बहुत ध्यान से, कुछ है नहीं इसमें, देखिएगा two pi plus three A, pi two pi में क्या किया गया, प्लस किया गया, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट के बारे में बात हो रहा है। फोर पाई है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा फोर पाई के लिए, pi two pi three pi four pi, देखिए भाई टू पाई हो गया, फोर पाई भी मेरा सेम है, जीरो लाइन आ गया, ठीक है, pi two pi zero line ये भी, ये भी, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में चले गए फिर से हम लोग, तो यानी कि ये भी किस क्वाड्रेंट के बारे में बात हो रहा है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या होता है, ऑल पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा क्या आएगा मेरे पास, three sine A minus sine three A by four, तो रिजल्ट देखिएगा minus three sine four A by चाहिए था। चलिए अब देखिए plus three sine two pi by three plus A minus sine three A by four plus three sine four pi by three plus A minus sine three A by four. देखिए ध्यान से, ये हमारे पास आ गया। अब अगर इसको हम ब्रेक करके थोड़ा लिखना चाहें तो देखिए क्या हमारे पास है, थ्री बाई फोर बाहर sine A plus sine two pi by three plus A plus sine four pi by three plus A, और ये देखिए बाकी minus three by four sine three A. देखिए रिजल्ट हमको यही चाहिए, यानी कि ये पूरा टर्म क्या आना चाहिए मेरा, इक्वल्स टू जीरो होना चाहिए, ठीक है। अब इसी को हमको सॉल्व करना है क्योंकि रिजल्ट मेरा आ चुका है। देखिए ध्यान से, रिजल्ट हमको यही चाहिए था minus three by four sine three A, वो आ चुका है, बाकी रिमेनिंग पार्ट मेरा क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। इसी को हमको सॉल्व करना है। तो अब इसको हम लोग पकड़ के सॉल्व करते हैं, देखते हैं ये जीरो आता है या नहीं आता है। चलिए देखिए क्या था मेरे पास, थ्री बाई फोर से मतलब नहीं है हमारे पास, इस टर्म से मतलब है। तो देखिए क्या है, sine A sine two pi by three plus A, दूसरे ब्रैकेट में क्या है, sine four pi by three plus A, ठीक है। इसमें इस पूरे को दिमाग में सी सपोज करिए, इस पूरे को दिमाग में D, sine C plus sine D का फॉर्मूला लगाने जा रहे हैं हम लोग। क्या होता है, two sine C plus D by two, two pi by three plus A plus four pi by three plus A by two into cos two sine A C plus D by two into cos C minus D by two, two pi by three plus A minus four pi by three minus A by two. देखिए ए से ए कट गया, ठीक है। चलिए अब सॉल्व करते हैं इसको जल्दी से। ये हो जाएगा कितना, sine A plus two, two pi by three plus four pi by three, six pi by three by two, यानी कि क्या बन जाएगा ये sine two pi plus A, ध्यान दीजिएगा two pi by three plus four pi by three, six pi by three, यानी कि कट के कितना आ गया टू पाई। देखिए इसको टू पाई लिख दिया गया, ठीक है। सेम यहाँ देखिए, यहाँ जब आपस में सब्ट्रैक्ट होगा two pi by three minus four pi by three, तो ये देखिए सॉल्व होकर कितना आ जाएगा minus two pi by three, ये अपॉइंट टू है ही है। देखिए इसको सॉल्व कर दीजिए फटाक से। चलिए अब देखिए कितना आ जाएगा यहाँ पर, cos two pi by three by two, यहाँ देखिए नीचे वाला टू छूट गया था, ठीक है।
यहाँ तक समझने में जो परेशानी होगा देख लीजिएगा भाई। अब यहाँ पे आप कहेंगे माइनस क्यों नहीं लगा, क्योंकि यहाँ पे एंगल तो माइनस में बचेगा, तो रीजन आपको पता है, कॉस में माइनस एक्स क्या होता है, कॉस एक्स होता है, कॉस में माइनस एक्स क्या होता है, कॉस एक्स होता है, इसीलिए उस माइनस को कंसीडर नहीं किया गया है। अब ध्यान से देखिए, ये टू से टू कट गया, ऊपर से टू कॉमन लेके कट गया, देखिए क्या बचा मेरे पास, sine A plus two sine pi plus A cos pi by three यानी कि one by two, sixty degree, cos pi by three मतलब सिक्सटी डिग्री, ये हो गया। अब ये कितना आएगा, sine A plus one eighty plus theta, one eighty plus theta, ठीक है, इसमें आ गए, यानी कौन सा क्वाड्रेंट है ये, थर्ड क्वाड्रेंट है। कौन सा क्वाड्रेंट है, थर्ड क्वाड्रेंट। थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस साइन क्या होता है, माइनस में होता है, यानी कि minus sine A, sine A minus sine A, यानी कि क्या आ गया, जीरो। देखिए ये टर्म की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो, तो three by four into zero क्या हो जाएगा, जीरो। तो देखिए three by four into zero minus three by four sine three A, तो रिजल्ट मेरा क्या आ जाएगा, minus three by four sine three A. देखिए प्रूफ हो गया, ठीक है। तो देखिए भाई ये क्वेश्चन हमारे पास थे इतने टाइप के जो बचे हुए थे, जो कंपाउंड multiple angles पे हमारा कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट टॉपिक होगा मेरा प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल या ट्रिग्नोमेट्री इक्वेशंस में। अगर आप लोग कमेंट करके बताएंगे कौन सा टॉपिक शुरू किया जाए तो उसको शुरू किया जाएगा, नहीं तो हमको जो पसंद आएगा नेक्स्ट वीडियो में आपको या तो ट्रिग्नोमेट्री इक्वेशन शुरू करा जाएगा या तो प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल शुरू किया जाएगा। तब तक घर पर रहिए, सेफ रहिए और गवर्नमेंट के गाइडलाइन को फॉलो करते रहिए। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। चलिए।